नमस्कार, कशिश न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। आज bihar विधानसभा का शताब्दी वर्ष समारोह मनाया जा रहा है। राष्ट्रपति, देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद bihar में पधारे हैं और उन्होंने कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। कार्यक्रम में सीएम nitish kumar ने पूरे मंत्रिमंडल के साथ शिरकत किया है। लेकिन इस मौके पर एक चर्चा के विषय जरूर रहा कि आखिर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav कहाँ हैं। जी हाँ, उनकी कमी खलती रही। दरअसल वो नेता प्रतिपक्ष हैं, पर नेता प्रतिपक्ष ने इस कार्यक्रम में शिरकत नहीं किया। नेता प्रतिपक्ष ही नहीं, विपक्ष के लगभग लगभग जो विधायक हैं वो नदारद रहे। कांग्रेस के जो अध्यक्ष हैं मदन मोहन झा, वो भी नहीं पहुंचे। तो इस तरह से जो विपक्ष की उपस्थिति अगर कहें तो आज के कार्यक्रम में नहीं रही। जी हाँ, तो ये चर्चा का विषय रहा कि एक बड़ा कार्यक्रम था, देश के प्रथम व्यक्ति, देश के राष्ट्रपति महामहिम पधारे हैं, लेकिन विपक्ष की उपस्थिति नहीं रही। कार्यक्रम भी खास है, सौ साल पूरे होने पर यह कार्यक्रम आयोजित किया गया, लेकिन विपक्ष ने इस कार्यक्रम से किनारा ही कर लिया। इसलिए हम कह रहे हैं किनारा कर लिया क्योंकि विपक्ष के इक्के दुक्के नेता ही नजर आए। जी हाँ, तो आपको बताएं कि नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने इस पर कल सफाई दी थी और कहा था कि वो दरअसल तारापुर और कुशेश्वर स्थान के जो उपचुनाव हो रहे हैं उस चुनाव प्रचार में व्यस्त हैं और पार्टी की तरफ से जो निर्देश जारी किए गए हैं उसमें साफ कहा गया है कि चुनाव पर ध्यान देना है। इस वजह से उन्होंने कार्यक्रम में वो शिरकत उन्होंने नहीं किया है। हालांकि बताएं आपको, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने कल एयरपोर्ट पहुंचकर राष्ट्रपति का स्वागत जरूर किया था, लेकिन उसके बाद tejashwi yadav कुशेश्वर स्थान के लिए निकल गए थे और कुशेश्वर स्थान में दरअसल वो अभी तीन चार दिनों तक कैंप करेंगे और वहां पर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। तो तारापुर और कुशेश्वर स्थान जो उपचुनाव होने वाला है उसमें तमाम ताकत झोंक रखी है नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने, या फिर कांग्रेस के लिए भी प्रतिष्ठा का सवाल बन गया है। दरअसल rjd और कांग्रेस आमने सामने आ गए हैं इस चुनाव में, तो चाहे rjd के नेता हों या फिर कांग्रेस के नेता, वो पूरा जोर लगा रहे हैं, पूरा ध्यान लगा रहे हैं तारापुर और कुशेश्वर स्थान की ओर पर। और इसी वजह से ये जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यक्रम हुआ उसमें विपक्ष की उपस्थिति लगभग लगभग नदारद ही दिखी। तो ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे थे कि ये जो एक बड़ा कार्यक्रम था और देश के प्रथम राष्ट्र प्रथम व्यक्ति देश के राष्ट्रपति का आगमन bihar में हुआ, लेकिन विपक्ष ने कार्यक्रम में अपनी रुचि नहीं दिखाई। बने रहिए कशिश न्यूज के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।